हलो दोस्तों अगर आपके पास भी अगर कोई J7 Next फोन है और उसमें फ्लेशिंग करते समय आप एरर का मेसेज आता है और फ्लेशिंग नहीं हो पा रहा है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि इस सॉलिसन को इस पॉलम का सॉलिसन कैसे किया जाए दोस दोस्तों इस फोन का फ्लेशिंग फैल होने का में कारण है क्या दोस्तों कोई भी काम करने से पहले हमें उनका जो पॉलम है उसका सॉलिसन ढूना जरूड़ी है तो दोस्तों मैंने इसका सॉलिसन निकाला है कि इस फोन का एक्जैक्ली पॉलम है क्या जिसके ओजैसे वो यह flashing नहीं हो पा रहा है दोस्तों चलिए हम आपको इस वीडियो में पूरा से बताएंगे दोस्तों सबस्ब पहले आपको करना क्या है यहां से आपको home button, mollin up button और power button जैसा कि हम लोग factory reset करते हैं लिए हम factory reset नहीं करेंगे यह तीनों बटन को दवाने के बाद देखे, आप जैसा कि दोस्तों यहां पे देख वा रहे है J701FFT दोस्तों इसमें होता क्या है कि हम कौन सा फाइल चराए हम लोगों को यही चीज़ों का confirm नहीं होता है जैसा कि दोस्तों इससे पहले जो भी हम लोग Samsung में flashing करते थे तो उसमें U1 आता था या ऐसा कुछ U3, U4 जो कि Samsung का फिछला version है तो उसमें भी ऐसा ही होता था जब Samsung J7, Next 6.0 था 7.0 उसको अभी 8.0 आ गिया है तो दोस्तों यह उसके हिसाब से इसका binary version चेंज होते रहता है तो यहाँ पे ना तो U1 है ना U3 है जैसा कि हम लोग पहले download करते थे U3, U1 U4 का flash file और जिसमें जो होता था वो चला देते थे लेकिन दोस्तों यहाँ पे ऐसा नहीं है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं UA4 है तो यह file आपको exactly कैसे मिलेगा तो चलिए हम आपको लेके चलते हैं computer पर computer पर आपको सबस्पहले क्या करना है कि यहाँ पे आपको आने के बाद यहाँ पे google search करना है google search करने के बाद जैसा कि हम आपको दिखाया है mobile में जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं J701 FFD SACUA4 इसको हम computer में दवाएंगे Google में दवाएंगे J701 J701 FDD तो जैसे दोस्तों इसको मैंने पहले ही सर्च किया है तो यहां पे यहां पे आ गया है तो हम नीचे वाले को लिले लेते हैं उसका और इंटर करेंगे दोस्तों जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हैं जो first side कोल गया है इसको आपको यहां से ओपेंड कर लेना है और यहां पे देख पा रहा है आप जो फाइल मैंने सर्च किया हुई है उसके बाद दोस्तों जैसे कि यह साइट खोल जाएंगा उसको यहां पे मेरा क्या है उसको डिसेबल करना परेगा हम आपको करके दिवा देते हैं मेरे पास और यह पाल बम नहीं आएगा तो जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे है आप इसको FRP के लिए भी फाइल डानौड कर सकते हैं और यहां पे आपको Google Drive से यहां पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं Download Google Drive server आप यहां से भी download करते हैं लेकिन अगर आप Google Drive से सर्वर से करेंगे तो इस से पहले आपको Logging करना परेगा तो आप Logging कर लीजीगा उसके बाद आपको यहां से आपको Downloading में क्लिक कर देना है फिर यहां पे देखिए यहां पे आगया 2.4 GB का फाइल है तो दोस्तों हमको इसको अप डाउनलोड नहीं करना है इसलिए क्योंकि मैंने कर लिया है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि इसको कैसे flashing करना है Audien को आफन करते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि यह अभी फैल नहीं हुआ क्योंकि अभी जो मैंने फाइल को download किया है तो same origin का इसके बाद AP फाइल को ले लेते है AP में थोड़ा सा टाइम लगता है तो आपको इतना वेट करना है वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा जहांपे skip करने की जरूरत होगी वहापे हम कर देंगे जैसे कि आप देखवा रहे हम इसी तरह से सारे फाइल को एड़ कर लिये हैं अब हमको mobile में आना है और और यहां पर आप देखवा रहे हैं यहां से भी आप इसको download mode में लेके जा सकते हैं सायद कि यह चल जाए reboot to good loader यहां से यह नहीं जाएगा तो हमको आपको लेकिन अक्सर सेमसम के फोन में वहां से चल जाता है तो चलिए हम volume down बटन दबाके download mode में लेके चलते हैं home button volume down power button आगिया volume of इसके बाद हम phone को कर देते हैं computer से connect अब आपको देखना है कि यह fail नहीं होगा देखिए जैसे कि आप देख़ा रहे हैं यहां पर file add हो गया उसके बाद देखिए अब हम इसको कर देते हैं start तो इससे पहले दोस्तों मैंने कई बार flashing करके देखा कई तरह के इका फाइल से लेकिन यह flashing नहीं हो पा रहा था और इसका जो same file है वो मुझे मिल भी नहीं रहा था तो फिर मैंने वही दिमाग लगाया factory mode में गया और वहां से इसका पूरा address को copy किया उसके बाद मैंने google में search किया तो मुझे यह file मिला उसके बाद अभी यह completely flashing हो पा रहा है दोस्तों हम वीडियो को थोड़ा सा skip कर देंगे यहां पर वीडियो में आप बने रहे हैं पाद है तो जैसा कि अब देखा रहा है flashing complete हो गया अब phone चालो हो रहा है अब देखिए installation होगा और इसके बाद जो पुरा process है वो complete हो जाएगा अब दिक्कत नहीं है क्योंकि इससे पहले बहुत बार मैंने try किया नहीं हो रहा था लेकिन अब हो जाएगा तो thank you वीडियो देखने के लिए वीडियो बहुत लंबा हो गया मिलते हैं अगले वीडियो में तब दक के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजे